नमस्कार दोस्तों, तो चलिए आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है आपका H1B visa का जो मुद्दा अभी चर्चा में बना हुआ है उसी से संदर्भ में ही आपका आर्टिकल लिखा गया है। तो आज हम देखेंगे कि वीज़ा के विभिन्न प्रकार देखेंगे कि कितने तरह के वीज़ा होते हैं और वीज़ा निलंबन यानी कि इसे रोकने के कारण क्या है उस पर भी बात करेंगे। इसके भारत पर भी प्रभाव देखने को मिलेंगे आपको और अमेरिका पर क्या प्रभाव पड़ेंगे उस पर भी बात करेंगे। इसका समाधान क्या हो सकता है उसे भी हम लोग देखेंगे। सबसे पहले हम लोग मैप्स पर चलते हैं। देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी, इस पर ये हमारा प्यारा भारत है एशिया में, और आप देखेंगे उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में आप देखेंगे यूनाइटेड स्टेट्स, ये आपका 50 राज्य इसमें शामिल किए गए हैं। इसकी राजधानी की अगर बात करें तो वॉशिंगटन डीसी है। क्या है? वॉशिंगटन डीसी है, इसी की बात की जा रही है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने संघीय सरकार के किसी भी कार्य में भाग लेने से प्रवासी कामगारों को रोकने के लिए H1-B visa समेत अन्य सभी विदेशी वर्क वीजा पर प्रतिबंध लगाने वाले कार्यकारी आदेश पर हस्ताक्षर कर दिए हैं। एक तरह से आप इसे अमेरिका पर न समझकर आप एक राज्य समझ लीजिए कि आपका कोई राज्य है, जैसे महाराष्ट्र है आपका, उत्तर प्रदेश बिहार से मजदूर जाते हो और महाराष्ट्र क्या करे कि एक मतलब परमिट दे कि इतने लोग हमारे यहाँ आ सकते हैं, ये काम कर सकते हैं इस तरह से, और यहाँ उनका परिवार भी रह सकता है। तो आप समझिए कि उस परमिट को आपका महाराष्ट्र रोक दे तो क्या होगा, आपके जो मजदूर थे अभी जो भी वर्कर्स थे वो नहीं जा पाएंगे। तो यही काम कर रहा है अमेरिका भी कि जो आपके यहाँ से या अन्य देशों से काम करने के लिए अमेरिका जाया करते थे, उनके जो भी परिवार उनके साथ रहते थे उन्हें पूरी तरह से रोकने की बात की जा रही है, जिससे उनके यहाँ के जो भी कामगार हैं यानी कि जो व्यक्ति हैं उन्हें रोजगार मिल सके, उनकी अर्थव्यवस्था को मतलब उन्हें अच्छी ज़िंदगी हो सके उनकी। क्योंकि आप देख रहे हैं कि किस तरह से बेरोजगारी बढ़ती दिखाई दे रही है। वैसे तो हर देश में कोरोना महामारी के चक्कर में हर देश में बेरोजगारी बढ़ी है, लेकिन अमेरिका फर्स्ट नीति अपना रहा है, यानी कि अपने देश को हर कोई संभालने की बात कर रहा है। अभी पहले अपने यहाँ के नागरिकों को ज़्यादा ही महत्व दिया जा रहा है। कुवैत का आप देख सकते हैं, कुवैत ने भी छटनी करने की बात की है, बाहरी लोग जो भी रह रहे हैं वहाँ उन्हें निकालने की बात की है अभी। इस प्रतिबंध से भारत समेत कई देशों के प्रवासी कामगार व ग्रीन कार्ड धारक व्यक्ति प्रभावित होंगे, यानी कि जो वहाँ रह रहे हैं भारतीय प्रवासी वो प्रभावित होंगे। अगर वहाँ से निकाला जाएगा तो उनकी स्थिति को आप समझ सकते हैं।
अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप के अनुसार यह कदम उन लाखों अमेरिकी नागरिकों की सहायता करने के लिए अति आवश्यक है जो वैश्विक महामारी कोविड-19 के कारण उत्पन्न हुए आर्थिक संकट के चलते बेरोजगार हो गए हैं। आप लोग साधारण शब्दों में समझिए कि अभी आपके राज्यों को ही देख लीजिए कि यूपी अपने लोगों को रोजगार देने की बात कर रहा है, महाराष्ट्र अपने लोगों की स्वास्थ्य व्यवस्था, अपने लोगों का ध्यान रखने की बात कर रहा है। तो इसी तरह अमेरिका भी कर रहा है कि पहले अपने लोगों की बात कर रहा है, बाद में टाइम मिलेगा, अच्छा टाइम आया तो बाहरी लोगों की बात करने लगेगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नवंबर 2020 में अमेरिकी राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव भी है। ऐसे में राष्ट्रपति ट्रंप का यह आदेश चुनाव के दृष्टिकोण से भी अधिक मायने रखता है। ध्यातव्य है कि अमेरिकी राष्ट्रपति को भेजे पत्र पर एक अमेरिकी सांसद ने वैश्विक महामारी कोविड-19 के कारण बढ़ती बेरोजगारी के कारण अमेरिकी कामगारों की आय और रोजगार के अवसरों को बढ़ावा देने हेतु H1B, H2, H4, H2B, H3 optional practical training programme और प्रवासी श्रमिकों से जुड़ी अन्य योजनाओं पर रोक लगाने की मांग की है। यानी कि पूरी तरह से इन्हें रोकने की बात की जा रही है कि इनको मतलब बाहरी लोग जो भी आ रहे थे उन्हें रोक दिया जाए। अगर हम लोग वीजा के विभिन्न प्रकारों की बात करें, यानी कि कितने तरह के वीजा होते हैं। H1B visa, संयुक्त राज्य अमेरिका में रोजगार के इच्छुक लोगों को H1B visa प्राप्त करना आवश्यक होता है। यानी कि आप चाहें, जैसे आप जाना चाहें काम करने के लिए अमेरिका, तो आप क्या लेंगी, H1B visa. ठीक है, H1B visa वस्तुतः एमिग्रेशन एंड नेशनलिटी एक्ट की धारा 101A और 15H के अंतर्गत संयुक्त राज्य अमेरिका में रोजगार के इच्छुक गैर आप्रवासी नागरिकों को दिया जाने वाला वीजा है। यह अमेरिकी नियोक्ताओं की विशेषज्ञतापूर्ण व्यवसायों में अस्थायी तौर पर विदेशी कर्मचारियों को नियुक्त करने की अनुमति देता है। सोचिए कि आपके यहाँ से कोई कंपनी अमेरिका में है और आप जानते हैं कि अमेरिका में अगर वहाँ का कोई हम लोग वर्कर रखें यानी कर्मचारी रखें तो वो महंगा रहेगा, स्वाभाविक सी बात है। लेकिन अगर हम अपने देश से भेजें तो आप जानते हैं हमारे यहाँ बहुत ही कम दामों पर यानी कम वेतन पर भी अच्छा वर्कर्स मिल जाता है काम करने के लिए। तो अधिकतर कंपनियां क्या किया करती हैं कि हमारे यहाँ ही देश से वहाँ भेज देती हैं, समझ रहे हैं? तो उन्हीं की बात की जा रही है। H4 visa की अगर हम बात करें तो H1B visa धारकों के आश्रित परिवार के सदस्य या पत्नी पति पत्नी को एक H4 visa जारी किया जाता है।
जो कि H1-B visa धारक के साथ उनके प्रवास के दौरान अमेरिका में ही रहना चाहते हैं। यानी कि कहने का मतलब यह है कि अगर आप काम करने के लिए जा रहे हैं, मान लेते हैं आप काम करने के लिए जा रहे हैं, तो आपका जो भी परिवार होगा, पत्नी या बच्चे, तो उन्हें मतलब साथ में रहेंगे वो, तो उन्हीं के लिए H-4 visa जारी किया जाता है। H-4 visa के तहत मुख्य आवेदक H1-B visa धारक ही होता है। H-4 visa के लिए परिवार के सदस्य जैसे पति पत्नी, 21 वर्ष से कम आयु के बच्चे अर्हता प्राप्त कर सकते हैं और अपने देश के ही अमेरिकी वाणिज्यिक दूतावास में आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए आप अपने देश का जो अमेरिकी वाणिज्य दूतावास है उसमें आवेदन कर सकते हैं। फिर आता है आपका H2-B visa. इस तरह के वीज़ा का आवेदन करने के लिए आवेदन पत्र को श्रम विभाग से, किससे? श्रम विभाग से प्रमाणित होना चाहिए। यह अस्थायी रोजगार के लिए जारी किया जाता है। यानी कहने के मतलब है कि स्थायी रोजगार की व्यवस्था इसके अंतर्गत नहीं की जाती है। ठीक है। H-3 visa, यह visa प्रशिक्षकों के लिए जारी किया जाता है जो लोग किसी कार्य के प्रशिक्षण के लिए अमेरिका जाना चाहते हैं, वे लोग इस तरह के visa के लिए आवेदन करते हैं। फिर L-1 visa एक गैर प्रवासी visa है जिसके अंतर्गत तहत कंपनियां विदेशी कर्मचारियों को अमेरिका में मौजूद अपनी सहायक कंपनियों या फिर मूल कंपनियों में रख सकते हैं। आप लोगों की बात की जा रही है, यानी कि जो विदेशी कंपनियां हैं अमेरिका में आपके देश की हो गई या चाइना की, तो इसमें अपनी कंपनियों में जो कर्मचारियों की बात रखने की बात की जाती है, उन्हीं को रखने के लिए इसे भी जारी किया जाता है। अगर हम बात करें कि वीज़ा निलंबन के कारण यानी कि अभी प्रतिबंध लगाने के कारण क्या है, तो वर्ष 1952 में H1 visa योजना की शुरुआत के बाद से ही अमेरिका की आर्थिक स्थिति के आधार पर अन्य देश के कुशल श्रमिकों की कुछ श्रेणियों को अनुमति देना या फिर अस्वीकार करने के उद्देश्य से कई संशोधन और बदलाव भी किए गए हैं। और आप ही सोचिए कि अगर वहाँ के आपके यहाँ से कोई कंपनी जाती है तो साथ में अपने वर्कर्स ले जाती है, पूरी पूरी टीम ले जाती है, तो आप सोचिए कि उनके यहाँ जो भी स्थानीय लोग हुए उन्हें क्या फ़ायदा मिलेगा उससे। अगर रोजगार नहीं मिलेगा तो फ़ायदा क्या मिलेगा उन्हें, समझ रहे हैं? तो क्या चाहते हैं, हर देश चाहते हैं। आपके ही देश में सोच लीजिए कि कोई कंपनी, बाहरी कंपनी आती है, मान लीजिए चाइना से आती है, और वो अपने वर्कर्स यानी कि कर्मचारी साथ में भेजती है, तो हमारे देश में हमारे यहाँ के लोगों को तो फायदा नहीं होगा ना, सरकार को हो रहा है वो अलग बात है, लेकिन हमारे यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उन्हें तो रोजगार नहीं मिल रहा है। तो अधिकतर देश सोचते हैं कि जो भी कंपनी बाहर से आए उसमें हमारे यहाँ के कर्मचारी काम करें।
भारत और चीन जैसे विकासशील राष्ट्रों में इंटरनेट और कम लागत वाले कंप्यूटरों के आगमन के साथ बड़ी संख्या में स्नातक अमेरिका जैसे बड़े देशों में अपेक्षाकृत कम लागत पर कार्य करने के लिए तैयार होने लगे हैं। आपसे मैं कई बार बता भी चुका हूं कि आप सोचिए कि अभी भी आप देखेंगे, ये देखने को मिलेगा आपको कि आपका अगर अमेरिका में 1 लाख रुपए पर कोई वेतन पर काम करने के लिए तैयार है तो आप सोचिए आपके यहाँ 5 से 6 हज़ार रुपये में भी काम करने के लिए तैयार हो जाएगा, 15 से 20 हज़ार रुपये में आराम से काम करने के लिए तैयार हो जाएगा। तो आप 1 लाख वेतन क्यों देंगे, सोचिए, समझ रहे हैं। तो हर कंपनी का एक मतलब होता है कि मुनाफा कमाना, मुनाफा कमाना। वो इसी के लिए आप देखते हैं वहाँ चुनता है, वहाँ जाने की सोचता है जहाँ कम मतलब लागत हो, कम श्रमिक मतलब वेतन देना पड़े, सस्ता श्रम हो। दूसरे देशों से कम लागत पर कर्मचारी आने के कारण अमेरिका के घरेलू कर्मचारियों को काम मिलना बंद हो गया है, जिससे अमेरिका के स्थानीय निवासियों के बीच बेरोजगारी बढ़ने लगी है। अमेरिकी राष्ट्रपति के रूप में कार्यभार संभालने के बाद से ही राष्ट्रपति ट्रंप ने अन्य देशों से आए हुए श्रमिकों को अमेरिकी अर्थव्यवस्था में बाधक और स्थानीय लोगों से रोजगार छीनने वाले समूह के रूप में देखा है। याद रखिए, जब अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप बने उस समय इनका यही नारा था, अमेरिका फर्स्ट, यानी कि अमेरिका के लोगों पर ध्यान ज़्यादा देंगे। इसीलिए आपने देखा है कई संगठनों से भी ये निकल चुके हैं अमेरिका फर्स्ट बनाने के चक्कर में। ध्यातव्य है कि अमेरिकी प्रशासन के अनुसार अमेरिका की बेरोजगारी दर में फरवरी 2020 से मई 2020 के बीच लगभग चौगुनी वृद्धि हुई है। आप समझ रहे हैं कि कोरोना महामारी से बहुत बुरी तरह से अमेरिका जैसे देश प्रभावित हुए हैं। हमारे यहाँ देश तो क्या है कि हमारे यहाँ लोग कम ध्यान देते हैं इस तरह के। आप सोचिए लीपापोती हमारी सरकारें कर देती हैं, वरना अगर हमारे यहाँ की सरकारी आंकड़े जारी किए जाएं तो हमारे यहाँ लाखों चौगुनों नहीं, हमारे यहाँ आप सोचिए 10 गुना भी बेरोजगारी मिली होगी देखने को इस टाइम में। हमारे यहाँ किस तरह से प्रभावित हुए लोग आप सभी जानते हैं, फिर भी हमारे यहाँ की अच्छे से आंकड़े भी जारी नहीं किए जाते। वैश्विक महामारी कोविड-19 के बाद अमेरिका में बेरोजगारी की स्थिति भयावह होती जा रही है। ऐसे में स्थानीय लोगों के लिए रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने हेतु सभी प्रकार के वर्क वीजा पर प्रतिबंध लगाया जा रहा है। ये थे, आप देखिए कि एक कुवैत आपका आपने सुना होगा कुवैत के बारे में। अब सोचिए छोटा सा देश है वो भी आजकल के इस तरह के कदम उठा रहा है, तो यानी कि हर देश अभी अपना ही ये है आपका कुवैत, समझ रहे हैं। अभी तो हर देश अपना अपने देश के नागरिकों को वो बेहतर रोजगार बेहतर व्यवस्था करने में जुटा हुआ है, समझ रहे हैं।
भारत पर पड़ने वाले प्रभाव की अगर बात करें तो अमेरिकी प्रशासन द्वारा लगाए गए इन प्रतिबंधों का सर्वाधिक प्रभाव भारतीय IT कंपनियों पर पड़ेगा। आंकड़ों के अनुसार वर्ष 1990 के बाद से प्रत्येक वर्ष जारी किए जाने वाले H1-B visa और अन्य visa श्रेणियों में भारतीय कंपनियों की हिस्सेदारी सबसे अधिक लगभग आपका 60 से 70% रही है। आप सोचिए कि अगर एक साल में 100 लोग वहां जाते हैं तो उसमें से कितने 60 से 70 लोग कितने रहते, कहाँ के रहते हैं, भारतीय रहते हैं। समझ रहे हैं, 60 से 70% हर वर्ष प्रत्येक वर्ष जारी की जाती है इसमें मालूम है। अमेरिकी प्रशासन के श्रम विभाग के द्वारा जो आंकड़े दिए गए हैं उनके अनुसार 1 अप्रैल 2020 तक US citizenship and immigration services को लगभग 2.5 लाख H1-B work visa applications के प्राप्त हुए थे, जिसमें से लगभग आपके 1.84 लाख या फिर 67% भारतीय आवेदक थे। आप समझ सकते हैं कि इनमें से 67 यानी कि आधे से अधिक भारतीय थे। माइग्रेशन पॉलिसी इंस्टीट्यूट के हालिया अध्ययन के अनुसार लगभग 97% H4 visa धारक महिलाएं और उनमें भी लगभग आपके 93% भारत से है, जबकि 4% चीन से है। आप सोचिए कि H4 का मतलब यही हुआ ना कि आपके यहाँ से जो भी उनका कोई जा रहा है तो उस पर दो भी डिपेंड रहेगी महिला, वो भी साथ में जाना वहाँ पसंद करेगी, समझ रहे हैं, तो उन्हीं की बात की जा रही है। वर्क वीजा पर प्रतिबंध से भारत समेत अन्य देशों की कंपनियों को अपेक्षाकृत महंगे अमेरिकी पेशेवरों की नियुक्ति यानी कि कर्मचारियों की नियुक्ति के लिए विवश होना पड़ेगा। ऐसे में इन कंपनियों की वित्तीय स्थिति पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। आप ही सोचिए एक बात कि आप कोई कंपनी चला रहे हैं, अभी आपको 2 से 4 हज़ार रुपये में कर्मचारी या जो भी काम करने वाला हो मिल जाए, लेकिन आपको रोक दिया जाए, आपसे कहा जाए कि एक मतलब महंगा कर्मचारी रखिए एक तरह से, और आप सोचिए 50,000 रुपये में एक कर्मचारी मिले आपको, तो आपकी जो भी कंपनी होगी उस पर बहुत बुरी तरह से प्रभावित होगी। और याद रखिए हर कंपनी का मतलब एक ही है, उसे कोई मतलब नहीं है कि समाज कल्याण करने से, उसे अपना मतलब प्रॉफिट यानी कि लाभ कमाने से मतलब रहता है। कंपनी का गठन इसी उद्देश्य से होता है। बड़ी संख्या में इन पेशेवरों के वापस आने से भारतीय अर्थव्यवस्था पर इन्हें रोजगार उपलब्ध कराने का अतिरिक्त दबाव पड़ेगा। आप सोचिए जो भी आपके बाहरी देशों में लोग रहते हैं, अगर वो भी आते हैं और कोरोना महामारी के चक्कर में आपने देखा है कि वापस हुए हैं, तो उन्हें रोजगार दिला पाना हमारे यहाँ बहुत मुश्किल हो पा रहा है। समझ रहे हैं, वैसे भी आप देख रहे हैं कि पहले से ही हमारे यहाँ बेरोजगारी बहुत छाई हुई है। भारत को प्राप्त होने वाले रेमिटेंस पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। यानी कि कहने का मतलब है, आप सोचिए कि वहाँ जो भी लोग व्यक्ति कमा रहे हैं वो हमारे ही देश तो भेजते हैं, उसकी बात की जा रही है।
संयुक्त राज्य अमेरिका पर पड़ने वाले अगर प्रभाव की बात करें तो अमेरिका इस बात को समझने में असमर्थ है कि उसके इस कदम से उसका भी नुकसान हो सकता है। अमेरिका में H1-B visa पर काम करने वाले अधिकांशतः पेशेवरों के साथ उनका परिवार भी अमेरिका में रहने आ गया जाता है। चूँकि उनका यह परिवार किसी न किसी व्यवसाय से जुड़ा होता है, इसलिए अमेरिका की अर्थव्यवस्था में अहम भूमिका निभाता है। वर्क वीजा पर प्रतिबंध के माध्यम से अमेरिका न केवल विदेशी पेशेवरों को रोक रहा है, बल्कि अपनी अर्थव्यवस्था की प्रगति पर भी विराम लगा रहा है। अमेरिका में व्यावसायिक पेशेवरों की कमी हो सकती है, जिससे विशेषज्ञतापूर्ण कार्यों में कुशल व्यक्तियों का अभाव होगा, जिसका प्रत्यक्ष प्रभाव अमेरिकी अर्थव्यवस्था पर ही पड़ेगा। अमेरिका द्वारा लगाए गए वर्क वीजा प्रतिबंध से कई भारतीय व अन्य देशों की कंपनियां अपना कारोबार समेट सकती हैं। चूंकि श्रम नियमों के अनुसार भारत समेत अन्य देशों की कंपनियां वर्तमान में लगभग 50% अमेरिकी पेशेवरों की नियुक्ति करती हैं। ऐसे में यदि ये कंपनियां अमेरिका से अपना कारोबार समेटती हैं तो यहाँ बेरोजगारी की दर में तीव्र वृद्धि होगी। सीधा सा कहने का मतलब है कि अभी हर देश, किसी भी देश को आप उठा के देख लीजिए, अपने यहाँ ही देख लीजिए हर राज्य को, अभी हर राज्य अपने ही अर्थव्यवस्था पर ध्यान देने की बात कर रहा है, समझ रहे हैं। तो हर देश अभी अपने ही लोगों की ख्याल रखने की बात कर रहा है, उनकी स्थिति सुधारने की बात की जा रही है। बाद में आप सोचिए कि ये बात का काम है, देखा जाएगा कि नुकसान क्या होता है। तो अमेरिका भी यही काम कर रहा है और अमेरिकी जो राष्ट्रपति हैं उनके चुनाव भी है, तो वो भी अभी अपने चुनाव को ध्यान में रखकर इस तरह के कोई भी कदम उठाने के लिए तैयार है। चुनाव के बाद आप हो सकता है कि इस तरह की कोई छूट मिले, समझ रहे हैं। समाधान क्या हो सकते हैं आखिर? विशेषज्ञों के अनुसार कोविड-19 यानी कि कोरोना महामारी के से वैश्विक अर्थव्यवस्था में आई गिरावट के परिणाम स्वरूप आने वाले देशों में विश्व के बहुत से देश स्थानीय लोगों के हितों की रक्षा के लिए आप्रवासन में अधिक से अधिक का कमी करने का प्रयास करेंगे, यानी कि बाहरी लोगों को कम से कम लेने की रखेंगे, यानी कि कमी रखने की कोशिश करेंगे, बाहरी लोगों को आने से रोकेंगे। ऐसे में सरकार को देश में रोजगार के नए अवसर उत्पन्न करने पर विशेष ध्यान देना होगा। देश में विदेशी निवेश को बढ़ावा देकर नए संसाधनों का विकास इस समस्या को कुछ हद तक कम भी किया जा सकता है। सूचना प्रौद्योगिकी यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी क्षेत्र की कई कंपनियां जैसे TCS हो गया, विप्रो आदि एक नए मॉडल पर कार्य कर रही हैं, जिसके तहत आधे से अधिक कर्मचारी को घर से कार्य करने की सुविधा होगी। इसके माध्यम से भारत में रह रहे कामगार विश्व के अन्य देशों में स्थित कंपनियों में अपनी सेवाएं दे सकेंगे पाएंगे। आप सोचिए ऐसी अगर सुविधा हो जाए कि हमारे भारत में ही बैठकर जो आपकी भारत की विदेश में कंपनियां हैं उसमें काम कर सकें, तो इससे क्या होगा कि कंपनियां काफ़ी हद तक अपना मतलब मेंटेनेंस रख सकती हैं।
उन्हें सस्ता श्रम भी रहेगा और यहाँ से लोग काम भी करते रहेंगे। तो ये कहानी है आपकी वीज़ा की, जिसमें आपने H1-B visa भी देख लिया है मुद्दा, और बाकी वीज़ाओं को भी देख लिया है, ठीक।